दोस्तों इंडियन रेलवे ने अब ट्रेनों में से स्लीपर कोच को हटाकर एकोनोमी कोच को लगाना शुरू कर दिया गया है और मैं आपको बता दूँ कि एकोनोमी कोच में लगने वाला जो किराया होता है वो sleeper coach में लगने वाले किराय से थोड़ा आपको ज़्यादा ही दिखने को मिलेगा तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Indian Railway के दोरा आखिर कार ऐसा क्यों किया जा रहा है और अब economy coach में travel करने के लिए आपको कितना ज़्यादा किराया पे करना पड़ेगा बेसिकली ऐसा बता जा रहा है कि Indian Railways की ट्रेंस में travel करने वाली passenger की जो संक्या है वो काफी तेजी से बढ़ती जा रही है ऐसे में दोस्तों ग्वालियर की चार ट्रेनों में sleeper coach की जगे economy coach को लगाने की खबर निगल के सामने आई है और मैं आपको बता दूँ कि सुसासन एक्सप्रेस और दोर एक्सप्रेस ट्रेन में पहले से ही economy coach को लगाया जा चुका है लेकिन दोस्तों दो दिन पहले ग्वालियर और एहमदाबाद के बीच में चला जाने वाली train में economy coach को लगा दिया गया है लेकिन अगर आप economy coach के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता दूँ तो अगर आपके ticket पर M लिखा है तो इसका मतलब है कि आपको 3rd AC economy coach में travel करना है लेकिन जिन economy coaches को फिलाल train में लगाया जा रहा है उन economy coaches को 3rd AC economy coaches के नाम से नहीं जाना जाएगा क्योंकि जिन economy coaches को अभी के लिए train में लगाया जा रहा है वो coaches आपको 3rd AC economy coaches से थोड़े अलग देखने को मिलेंगी लेकिन इस economy coach में मिलने वाली जो सुईदाएं है वो आपको बिल्कुल 3rd AC economy coach की तरह ही देखने को मिलेगी लेकिन इसमें लगने वाले जो किराया है वो 3rd AC economy coach से आपको कम ही देना पड़ेगा और ऐसा बता जा रहा है कि इन economy coaches में ज़्यादा सीटों को लगाया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग economy coach में ट्रैवल कर पाएं और सभी लोगों को confirm seat मिल पाएं तो कुल मिलाकर इंडियन डेलवे के द्वारा ये प्लान किया जा रहा है कि ट्रेनों में से sleeper coach को हटा कर economy coach को लगा दिया जाए क्योंकि economy coach में मिलने वाली जो सुईदाए है वो आपको sleeper coach से कहीं ज़्यादा बैटर देखने को मिलेगी जिसके कारण ultimately passengers की जो journey है वो काफी ज़्यादा comfortable हो जाएगी तो वाल दोस्ता इस वीडियो में इतना ही I hope you like the video तो पुरी मिलेगी